तो एक बार फिर से आपका स्वागत है। हम बात कर रहे थे शुक्र अगर डी नाइन चार्ट में विभिन्न भावों में स्थित होंगे तो ये आपको क्या क्या रिजल्ट देंगे। इस वीडियो में जानेंगे अगर शुक्र पंचम भाव में स्थित हैं तो ये आपको क्या रिजल्ट दे सकते हैं। शुक्र अगर पंचम में है तो आप अपनी मैरिज के बाद आपकी मैरिड लाइफ में जो कुछ भी इश्यूज क्रिएट होंगे उनको बहुत इंटेलिजेंटली हैंडल कर सकेंगे। आप अपने स्पाउस के प्रति, आप अपनी संतान के प्रति थोड़ा ओवर केयरिंग दिखाते हैं, आप बहुत ज़्यादा ओवर केयरिंग होंगे और ये आप थोड़ा शो भी करेंगे। ऐसा जो जातक होगा उसकी क्रिएटिविटी बढ़ने के आसार हैं मैरिज के बाद। उसको हमेशा कर्ज लेने से बचना चाहिए। अगर आप पहले से कर्ज ले रखे तो जल्द से जल्द उसको उतारने की कोशिश ज़रूर करें। शुक्र पंचम में है तो आपका कॉम्प्रोमाइज़ करने का तरीका थोड़ा डिफरेंट होगा मैरिज के बाद। अगर आपका जीवन साथी आपसे कुछ ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहा है, आपसे कुछ ज़्यादा चाह रहा है रिलेशनशिप में, तो वो आप उनको ज़रूर देने की कोशिश करेंगे। ऐसे जातक को क्रिएटिव फील्ड में हमेशा कुछ ना कुछ नया ट्राई करना चाहिए जब भी शुक्र पंचम भाव में बैठे हों। मैरिज के बाद आपकी जो संतान होगी वो बहुत ज़्यादा क्रिएटिव हो सकती है, उसके प्रति आपका स्नेह बहुत ज़्यादा रहेगा। आपको लड़की संतान होने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहेंगे। आपका अपनी संतान और जीवन साथी दोनों के तरफ ही बहुत ज़्यादा केयरिंग नज़रिया रहेगा और आप उनकी कोई बड़ी गलती हो तो भी आप उनको बहुत अच्छे से माफ़ कर देंगे। ऐसे जातकों को ये भी पता होता है कि अपने दोस्तों को, अपने घर वालों को या अपने स्पाउस को ख़राब से ख़राब सिचुएशन में उनको आपको कैसे हैंडल करना है, आपको अपने धन को कैसे मैनेज करना है, आपको क्रिएटिव फील्ड में कैसे काम करके पैसा अर्जित करना है। शुक्र अगर पंचम में है तो आपको मैरिज के बाद स्टॉक मार्केट वगैरह से बहुत बड़ा गेन हो सकता है। आपके लाइफ में बहुत सारे ऐसे लोग आ सकते हैं जो बहुत ज़्यादा रिच हो सकते हैं। आपका कांटेक्ट बहुत ज़्यादा ऐसे लोगों से हो सकता है जिनमें शुक्र वाली क्वालिटीज़ हो सकती है, जैसे कोई बहुत अच्छा सिंगर हो, कोई बहुत अच्छा डांसर हो, कोई बहुत अच्छा पेंटिंग करने वाला हो या और भी कुछ ऐसे क्रिएटर हो सकते हैं जिनसे आपका कांटेक्ट बनेगा। तो ऐसे जातकों को जिनका भी शुक्र पंचम में होगा डी नाइन चार्ट में, उनको संगीत और वाद्य यंत्रों की तरफ ये रुझान देगा मैरिज के बाद। ये ऐसी स्थिति है जहां पर आपकी संतान भी कुछ इस तरह का रुझान अवश्य रखेगी और आपका जीवन साथी इसमें आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। आपको पंचम भाव से संबंधित करियर अगर चुनना हो तो अपने काम पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना चाहिए। पंचम का शुक्र आपको अपने जीवन साथी के द्वारा मदद करने के लिए प्रेरित करता है। आप और आपका जीवन साथी मिलकर कोई ना कोई ऐसा काम करेंगे शुक्र से रिलेटेड जिससे आपको उसमें बहुत ज़्यादा गेन होंगे।
आपकी संतान जो होगी वो आपको अधिकतम सुख दे सकती है, वो आपको अधिकतम संतुष्टि दे सकती है किसी भी मामले में। आपकी संतान से जो कुछ आप एक्सपेक्ट करेंगे, अपने जीवन साथी से जो कुछ आप एक्सपेक्ट करेंगे, वो सब आपको मिलेगा। यहाँ शुक्र अगर कमज़ोर स्थिति में है तो फिर भी आपको क्रिएटिव फील्ड में लाभ तो देंगे, लेकिन कभी-कभी आपको मैरिज के बाद प्रेम संबंधों में बहुत ज़्यादा सफलता दे देते हैं। इससे मैरिज के बाद आपके एक्स्ट्रा अफेयर्स किसी के साथ होने, एक्स्ट्रा जो प्रेम संबंध है किसी के साथ बनने के चांसेस बनते हैं। यहाँ का शुक्र आपको मैरिज के बाद थोड़ा फ्लर्टी बना सकता है और हमेशा आपको मैरिज एक रिलेशनशिप की तरह ही लगेगा, एक फिजिकल रिलेशनशिप और सब कुछ रोमांस वगैरह ऐसा ही आपको फील होगा मैरिज के बाद। तो आप अपने पार्टनर से ये एक्सपेक्ट ज़रूर कर रहे होंगे कि आपका जो पार्टनर होगा आपको रोमांस में वो पूरा सपोर्ट करेगा। तो ऐसे में आपका जो जीवन साथी होता है उसके माध्यम से आपको सपोर्ट किया जाता है पंचम भाव के कार्यों में। आप बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हो सकते हैं, आप बहुत अच्छे से चीज़ों को संभालने वाले, केयर करने वाले, अपने घर परिवार की केयर करने वाले हो सकते हैं। आप अपने धन को बहुत अच्छे से मैनेज करने वाले हो सकते हैं। आपको ये भी पता रहता है कि आप लोगों के साथ कैसा व्यवहार करें कि आपको उनसे ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्राप्त हो। तो यहाँ का शुक्र आपको ज़्यादातर क्रिएटिविटी की तरफ लेकर जाएगा, वो ज़्यादातर ऐसी चीज़ों की लर्निंग देगा जो शुक्र से ही संबंधित हैं। तो कुछ इस प्रकार के प्रभाव शुक्र पंचम भाव से संबंधित देते हैं। ये स्थिति में ये भी दिखाता है शुक्र कि आपको अकल्ट का भी बहुत अच्छा नॉलेज हो सकता है, या आपको क्रिएटिव फील्ड का या कोई भी ऐसे फील्ड का बहुत ज़्यादा नॉलेज हो सकता है। तो कुल मिलाकर ये प्रभाव शुक्र देते हैं जब भी डी नाइन चार्ट में वो पंचम भाव में स्थित होते हैं।